दोस्तों नमस्कार। आज हम लोग एक नए और इंटरेस्टिंग टॉपिक दृष्टि भ्रम पर चर्चा करेंगे। हमारी आँखों से दिखने वाला सदैव सत्य नहीं होता है। कभी-कभी ऐसा होता है कि हमें दिखता कुछ है और वास्तविकता में होता कुछ और है। इसको दृष्टि भ्रम कहते हैं। दृष्टि भ्रम वह है जो वास्तव में है उससे हम अलग देखते हैं, अर्थात हमारी आँखें हमारे दिमाग को वास्तविकता से अलग जानकारी भेजती है। इस वीडियो में हम कुछ ऐसे ही दृष्टि भ्रमों पर चर्चा करेंगे जो दिखते कुछ हैं परंतु होते कुछ हैं। इस फिगर को आप देख रहे होंगे, इसमें लाइन वन और लाइन टू दो लाइन हैं। इसमें दोनों ही लाइनों के आकार में हमको भ्रम की स्थिति होती है और आभास होता है कि लाइन वन और लाइन टू के बीच में ये लाइनें बाहर की तरफ फैली हुई हैं। क्या वास्तव में ऐसा है? आइए देखते हैं। अगर इन दोनों लाइनों की सीधाई को हम देखें तो ये दोनों एकदम सीधी लाइन है। सिर्फ हमको आभास हो रहा है कि ये दोनों लाइनें बीच में बाहर की तरफ निकली हुई हैं। दूसरी फिगर अगर देखें तो इसमें भी हम देखेंगे कि लाइन वन और लाइन टू के बीच में ये दोनों लाइनें अंदर की तरफ झुकी हुई होने का भ्रम पैदा करती हैं। तो क्या वास्तव में ये लाइन अंदर की तरफ झुकी हुई है? अगर सीधी लाइन से देखें तो हम देखेंगे कि लाइन वन और लाइन टू दोनों एकदम सीधी हैं। इस पिक्चर को आप देखें, इसमें लाइन वन और लाइन टू दो लाइनें हैं और इन दोनों लाइनों के आकार में कुछ भ्रम की स्थिति पैदा होती है। तो क्या वास्तव में ये दोनों लाइनें छोटी बड़ी हैं? आपको लगता होगा कि लाइन वन लाइन टू की तुलना में कुछ बड़ी है। इसको अगर स्केल से आप देखें तो लाइन वन और लाइन टू दोनों ही पिक्चर जो हैं वो सेम साइज की हैं, लेकिन इन लाइनों के बाहर की लाइन को देख करके आभास होता है कि ये लाइनें छोटी बड़ी हैं। इसी प्रकार से एक अन्य पिक्चर को हम देखते हैं। इसमें आप देखेंगे कि लाइन वन और लाइन टू को अगर ध्यान से देखें तो ये आभास होता है कि लाइन वन लाइन टू की तुलना में कुछ बड़ी है, लेकिन अगर इसको बी स्केल से नापा जाए तो आप देखेंगे कि दोनों ही लाइन सेम साइज की हैं, लेकिन ये हमको आभास होता है कि लाइन वन लाइन टू से बड़ी है। इस फिगर को देखें तो इसमें दो पिक्चर हैं, पिक्चर वन और पिक्चर टू।
इन दोनों पिक्चरों को ध्यान से देखने पे आप जो इनके मध्य के वृत्त हैं, उनके आकार में कुछ भ्रम की स्थिति पैदा होती है। आपको लगता होगा पिक्चर वन के मध्य में वृत्त और पिक्चर टू के मध्य के वृत्त में अंतर है। निश्चित रूप से पिक्चर वन का वृत्त आपको कुछ बड़ा दिखाई देता होगा। आइए देखते हैं कि क्या वास्तव में ऐसा है। अगर दोनों की साइज को देखें तो ये दोनों एक साइज के हैं, लेकिन इसमें पिक्चर वन का वृत्त कुछ बड़ा दिखाई देता है। दुनिया की सबसे अधिक मतिभ्रम करने वाली तस्वीरों में से एक तस्वीर आप अगर इसको देखें तो इस तस्वीर में यंग और ओल्ड दोनों ही लेडी का समावेश है। कहा जाता है कि इसमें जिस प्रकार का एज ग्रुप होगा उसको उसी प्रकार की तस्वीर का आभास होगा। तो इन तस्वीरों को देखकर एक निष्कर्ष निकलता है कि जो चीज़ हमको दिखाई पड़ती है उसकी वास्तविकता क्या है, क्या वो वास्तव में वही है जो हमको दिखाई दे रही है। इसको समझने के लिए या उसको देख करके निर्णय लेने के लिए हमको सबसे पहले उस चीज़ को समग्रता से, होलिस्टिक रूप से देखना होगा, जिससे हमारा निर्णय गलत ना हो सके। तो आशा है कि आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा। थैंक यू, धन्यवाद, जय हिंद।